कक्षा नौ की मैथमेटिक्स की क्लास शुरू हो चुकी है। नितेश कुमार जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, रविशंकर जी भी जुड़ चुके हैं, रोहित विश्वकर्मा जी भी जुड़ चुके हैं, प्रांजल, अंकिता सिंह, पूनम, सुनीता, महेश, विनीता और कौन है भाई, अंकित, सभी जुड़ गए हैं। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए कक्षा नौ की एनसीईआरटी गणित में आज हम लोग पढ़ेंगे प्रश्नावली 6.3। ये आपके छठवें चैप्टर का लास्ट है। रिशु साहनी मैं देख पा रहा हूँ आपका कमेंट बच्चा, ठीक है। ये आपके छठे चैप्टर का लास्ट है ये। आ, पहले तुम लोग हमें ये बताओ, किताब लिए हो कि नहीं? सभी किताब लिए हो ना? तो चलो ठीक है, जल्दी बोलो जो बच्चे किताब लिए यस। और भाई जिनके पास किताब नहीं वो किताब खरीद लें, जिनके पास किताब नहीं वो किताब खरीद लें। Exercise 6.3 class 9th math, ठीक है। चलो बच्चा क्वेश्चन नंबर इधर साइड में देखो, ध्यान दो। <clears throat> क्वेश्चन नंबर फर्स्ट बहुत ही सिंपल सा सवाल है, एकदम आसान है। क्वेश्चन नंबर पहला कहता है, इस आकृति में, मतलब जो आकृति दी गई है किताब में ऐसे लिखा है इसलिए मैं पूरा सवाल लिख दे रहा हूं ऐसे। आकृति क्वेश्चन जो बच्चे आ, किताब नहीं लिए वो जरूर लिखें। किरण मौर्य जी मैं देख पा रहा हूं, अनुपम यादव, धर्मराज विश्वकर्मा जी कमेंट आपका देख रहा हूं। जो किताब नहीं लिए हैं वो सवाल जरूर लिखें, और बाबू जो किताब लिए वो सवाल समझें। सवाल जितना समझोगे उतना अच्छा समझ में आएगा। ये चैप्टर थोड़ा टफ है, थोड़ा टफ है, दिमाग लगाना पड़ेगा। चलो, मैं त्रिभुज पी क्यू आर की भुजाओं क्यू पी की भुजाओं क्यू पी, देखो अभी चित्र बनाऊंगा तो सब समझ में आ जाएगा, और आर क्यू को क्रमशः, और आर क्यू को क्रमशः, अभी फिगर बनाऊंगा सब समझ में आ जाएगा कौन सा चित्र है। आधा मिनट रुक जाओ। को क्रमशः बिंदुओं यस तथा टी तक बढ़ाया गया। हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम सब में यही सवाल है। बिंदुओं यस तथा टी तक बढ़ाया गया। अब देखो, अब मतलब की चीज आ रही है जो आपको समझना है भाई। डीसीजी में देख पा रहा हूं आपका कमेंट, नीतीश कुमार, सौरभ पासवान जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। चलिए कह रहा कि त्रिभुज पी क्यू आर में, तो भाई पी क्यू आर एक त्रिभुज बना लो बच्चा पहले, इसका क्या नाम है, अ, थोड़ा मैं नीचे बनाऊं तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। अ, नहीं ठीक है, ठीक है, चलो। एक त्रिभुज है जिसका नाम है पी क्यू आर, ठीक है, जैसे कह रहा वैसे मैं कर ले रहा हूं। ये त्रिभुज है पी क्यू आर, इतना ठीक है। आगे कह रहा है, देखो ध्यान दो, आगे क्या कह रहा है, कह रहा पी क्यू आर की भुजाओं क्यू पी को, क्यू पी को, भाई क्यू पी यही है ना, क्यू पी और आर क्यू को क्रमशः यस तथा टी तक बढ़ाया गया। क्रमशः का मतलब ये है भैया कि जो क्यू पी है उसको यस तक और जो आर क्यू है उसको टी तक आगे बढ़ाया गया, यानी इनको कहाँ तक ले गया गया भाई, यस तक। यहाँ पे एक कोई भुजा है जिसका नाम क्या है, यस है ये, ठीक है। और एक भुजा आगे बढ़ी है, कौन सी है वो, ये टी तक बढ़ाया गया, किसको, आर क्यू को, आर क्यू, आर क्यू, इसको टी तक बढ़ाया गया। थोड़ा इसको नीचे लिखें तभी तो बढ़ाएंगे हम। ये यहाँ पे क्या नाम है, टी है। ऐसे चित्र देखो आपकी किताब में बना है, बना है ना ऐसे चित्र भाई, कुंदन कुमार, किरण, आ रहा ना समझ में भाई? सभी लाइक करो यार क्लास को, मतलब कहना पड़े अच्छा नहीं, जल्दी करो। ये ठीक है। आगे सवाल क्या कहता है, ध्यान देना। कह रहा है यदि यस पी आर बराबर 135 डिग्री, सवाल लिखो, यदि कोण एस पी आर बराबर 135 अंश, बच्चा एस पी आर कितना है, 135 अंश, यस ये एस पी और आर ये कितना है, 135 है बाबू, मतलब आपका ये वाला एंगल 135 है। अभी मैं सिर्फ सवाल लिख रहा हूं भाई। ये कौन है भाई, डीसी दिसवंत गेमर जी, क्लास देखो बाबू, ठीक है, क्लास देखो नहीं गड़बड़ हो जाओगे। और पी क्यू टी बराबर 110 डिग्री, पी क्यू टी मतलब जानते हो पी क्यू टी 110, मतलब ये वाला कोण कितना है, 110 डिग्री है। ध्यान से देखो आगे क्या कहता है, आगे क्या कहता है, आगे कह रहा है कि ये तो ठीक है, तो पी आर क्यू ज्ञात कीजिए। क्या करना है, कोण पी आर क्यू ज्ञात करिए। अब ध्यान दो, पी आर क्यू ज्ञात करना भाई साहब, मिस्टर शेख अतीक जी आ रहा समझ में, हमें ये वाला कोण ज्ञात करना है, ठीक है। कौन सा ज्ञात करना है? ये आर वाला कोण हमें निकालना है। इतना लिख लो जल्दी से, इतना हो गया, इतना लिख लिया ना, आगे चलें। अब तो कर लोगे, अब तो कोई बड़ी बात है नहीं सवाल में। हाँ, अब तो इस सवाल में कोई बड़ी बात नहीं है ना, नो। अब देखो एक 135 दिया है, एक 110 दिया है, इसमें हम कुछ रूल लगाएंगे, ठीक है, इसमें कुछ रूल लगाएंगे। वो रूल कौन सा मैं बता रहा हूँ, मैं थोड़ा फ़ोन ले लेता हूँ जिससे मैं कुछ लोग को ब्लॉक कर सकूँ। चूँकि ये फालतू के कमेंट करेंगे तो जो लोग पढ़ रहे हैं उनको डिस्टर्ब होता है, तो एक मिनट रुक जाओ, मैं फ़ोन ले लेता हूँ, फिर इन लोग को मैं ब्लॉक करता हूँ, तब फिर आगे कहानी बढ़ती है। सलूशन पे चलते हैं। आप लोग ये बताओ मुझे, क्या आप रैखिक युग्म जानते हो, लीनियर पेयर जानते हो कि नहीं? देखिए भाई उत्तर भी आ गया, जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनका आ रहा है। किरण मौर्य का आंसर आ गया, बहुत अच्छे Kiran ji, very good very good very good. चलिए तो अब यहाँ पे हम लिखेंगे हल। मैं सामने से हट भी जाता हूँ, इधर साइड थोड़ा परछाई पड़ जाती है। हाँ, अब हल लिख के क्या करोगे भाई साहब, ध्यान दो आप लोग, ध्यान दो, मैं सामने से हट गया हूँ। आप एक लाइन देखो, ये एस क्यू वाली सीधी सीधी लाइन देखो, यस और क्यू, एस क्यू देखो, इस पे कितने कोण बने हैं पहले ये बताओ। एस क्यू पे कितने कोण बने हैं जल्दी बताओ, कितने कोण बने हैं बताइए, जवाब दीजिए, कितने बने हैं भाई। यस और क्यू पे देखो आप ध्यान से अगर, तो एक कोण ये बन रहा है 135 वाला और एक कोण ये भी बन रहा है, ये बन रहा है ना, बन रहा है ना, मतलब दो कोण बने हैं ना। यहाँ तो ये खत्म हो जा रही है, यहाँ पे मत कहो यहाँ कोई कोण नहीं बना, उसके कोना पे ये कोण बन रहा है, इससे कोई मतलब नहीं। ये लाइन सीधी सीधी अगर देखो यस क्यू ऐसे, तो इस पे एक कोण ये बन रहा है, एक कोण ये बन रहा है, ये दो कोण इस पे बन रहे हैं ना, ठीक है। अब ध्यान दो आगे, इधर साइड ध्यान दो, क्या करना है समझो। यहां पे आप लिखोगे रेखा कौन सी, एस क्यू से, हाँ ये थोड़ा सा लिख लोगे तो अच्छा रहेगा। रेखा एस क्यू से आप लिखो कोण कौन कौन सा भाई, एक तो ये 135 वाला आ जाए, दूसरा ये आ जाए। देखो पहले मतलब समझ लो हमें करना क्या है, हमें कोण आर निकालना है, ये आर निकालना है ना, और हमें क्या है इसमें से तीन कोण है, एक ये है भाई त्रिभुज के अंदर तीन कोण है ना, तीन अंतः कोण है, एक कोण ये है, एक ये है और एक ये है। हमें इसमें से कोई भी कोण नहीं पता है। अनुपम यादव जी मैं देख रहा हूँ आपका कमेंट सही है, ठीक है, ठीक है ना।
देखो नालायक टाइप के जुड़े हैं जिनको मैं क्या कहूँ, आखिर गाली दूं तब भी गड़बड़ है ना। चलो देखो, इस तीनों में से हमें कोई भी कोण नहीं पता, कोई भी एंगल हमें पता नहीं है, तो फिर हम कर क्या सकते हैं, ध्यान दो। पहले हम इसमें से ये एंगल निकालेंगे और फिर ये एंगल, दोनों एंगल निकाल लें अगर तो तीसरा आ जाएगा, क्योंकि हम जानते हैं त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योगफल 180 अंश होता है, होता ना भाई साहब। त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग 180 अंश होता है। तो पहले हम ये कोण निकाल लें, ये, ये इस पे P वाला निकाल लें और फिर ये निकाल लें Q वाला, तो हमें R वाला आ जाएगा। तो हम लिखेंगे क्या, लिखो कोण एस क्यू आर या फिर एस पी आर लिख लो, एस पी आर, हाँ sorry S P R, S P R plus और क्या करोगे भाई, S P R, S P R ये किस पे बन रहा है, एस क्यू पे ही तो बन रहा है ना, और प्लस, प्लस पी की कौन सा लोगे, ये पूरा पूरा पी क्यू आर भी लिख सकते हो ना, क्या लिखोगे जल्दी बताओ, क्यू पी आर, भाई जल्दी लिखो, फटाफट लिखो, एस पी आर और क्यू पी आर बराबर कितना हो गया 180, ठीक है, जल्दी करो फट से लिख लो, एस पी आर और क्यू पी आर बराबर 180, ब्रैकेट में लिख लो रैखिक युग्म, क्या हो रहा है इन पे, रैखिक युग्म। हमें पता है कि जो कोण रैखिक युग्म बनाते हैं वो क्या होते हैं 180, Q P R, S P R और क्यू पी आर। बिल्कुल किरण मौर्य जी बिल्कुल राइट, बिल्कुल राइट, 180, ठीक है। अब एस पी आर का वैल्यू दिया है 135, हमें पता है ये 135 धन क्यू पी आर बराबर 180। यहाँ से हम कोण क्यू पी आर निकालेंगे तो 180 माइनस 135 बराबर घटाओगे तो 45 डिग्री। कितना आएगा बच्चा, 45 डिग्री आएगा ना बाबू। मतलब ये कोण आपका कितना आ गया 45, हाँ ठीक है। ये कितना हो गया, ये हो गया आपका कितना, ये हो गया कितना 45 अंश। देखो हमने रेखा लिया था यस और क्यू पर, जिसपे दो कोण थे, एक कोण ये बन रहा था भैया, ये वाला पी इसके लिए बन रहा था इस त्रिभुज एबीसी के लिए, और एक S P R, S P R बन रहा था बाहर, वह कोण ना, तीन दो कोण थे, मैंने यहाँ से इसको निकाल लिया, एक आ गया। अब हमें क्या करना है, अब हमें दूसरी रेखा लेना है, ये वाली, ये रेखा, रेखा टी आर से या फिर आर टी से, ठीक है। इसको लिख लो, मैं मिटा दूं इधर साइड में, इधर साइड में मैं मिटा दे रहा हूं।
ठीक है, मैं इधर मिटा सकता हूं ना, इधर तो कोई दिक्कत नहीं है। जो बच्चे नहीं लिखे स्क्रीनशॉट ले लें वीडियो को पीछे करके, चूंकि ज़्यादा जगह नहीं तो मैं इसी इतने में हल कर दूंगा ना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पेज से हम करते हैं, नए पेज से। जो छात्र अभी नए नए जुड़े हैं भाई, रविशंकर विश्वकर्मा जी, आप लोग एक काम करो ना, आप लोग क्लास को पीछे करके लिख लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लिया करो जैसे पूरा हो जाए। अब दूसरी रेखा लेंगे, कौन सी, ये रेखा आर टी से या फिर आर टी पर लिख लो, ज़्यादा अच्छा रहेगा। वैसे कोई लिखता नहीं है, नहीं लिखोगे रेखा वाला तब भी ठीक है, ये जो मैंने एक लाइन लिखा, लेकिन लिख लोगे तो और अच्छा रहेगा। रेखा आर टी से, ठीक है, या आर टी पर क्या है, ये सीधी रेखा है, इस पे कोण बन रहे हैं, कितने, दो कोण बन रहे हैं, एक कोण ये बन रहा है इधर साइड में, एक कोण ये इधर बन रहा है। हाँ, एक तो पी क्यू आर के माध्यम से देखोगे तो क्यू बन रहा है, और एक ये पी क्यू टी के माध्यम से देखोगे तो भी क्यू पे ही बन रहा है। तो आप क्या लिखोगे, लिखो P Q T, P Q T कोण पी क्यू टी धन कोण पी क्यू आर। ठीक है भाई, यही तो होगा ना P Q R. P Q R बराबर 180 अंश। कारण लिख लो, रैखिक युग्म मतलब लीनियर पेयर। ये क्या है, लीनियर पेयर बना रहे हैं। बिल्कुल किरण मौर्य जी वेरी गुड, ठीक है, बिल्कुल बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए अब देखो यहाँ पे ध्यान दो तो पी क्यू टी कौन सा भैया, पी क्यू टी 110 दिया है, ये रख दो बाबू 110 डिग्री प्लस कोण पी क्यू आर इक्वल 180 अंश। अब लिख लो कोण पी क्यू आर बराबर 110 माइनस 180 माइनस 110। फाइनल में इसको हल कर लोगे भाई साहब तो 70 डिग्री आएगा, यानी हमारा ये कोण कितना हो गया, 70 डिग्री। आ गया ना समझ में, इसमें किसी को कोई मुसीबत नहीं ना? ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड बच्चे, जल्दी जल्दी फटाफट लिखते जाओ और फिर हम लोग आगे बढ़ते जाएं बहुत तेजी के साथ। जल्दी करो आप लोग, हाँ चलो इतना हो गया, चलो ठीक है, वेरी गुड। आप लोग जल्दी लिखो, मैं सामने से हटता हूँ। अब इसको मैं मिटाऊंगा और एक नए पेज पे आपके लेके चलूंगा, ठीक है, एक नए पेज पे। Shivani Mishra ji good evening, good evening. अब देखो एक नए पेज पे ये लास्ट हो गया, मुझे कोई बताएगा कोण आर कितना होगा? अब चलो बताओ कोई, कोण आर कितना होगा, कोई बताएगा एनीवन?
देखो भैया क्या होगा, ध्यान दो। त्रिभुज पी क्यू आर अगर हम देखें, ऐसे देखें इसको, ऐसे, बाकी कुछ ना देखें, तो हमें पता है इसके ये कोण आर है, ये कोण क्या है बाबू, पी है, ये क्यू है। हमें ये 70 पता है, ये 45 पता है। अब तो बड़े आराम से आ जाएगा ना, बड़े आराम से आ जाएगा। लिख लो, लिखो लिखो फटाफट, लिखो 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 लिखो। पी क्यू टी प्लस, तीनों तीनों जोड़ दो, चलो लिखो कोण पी क्यू, या फिर ऐसे लिखो पहले थोड़ा और अच्छा से लिख लो, ढंग से लिखो। त्रिभुज पी क्यू आर में, त्रिभुज पी क्यू आर में कोण कौन सा करोगे, पी क्यू आर धन कोण क्या लिखोगे, आर क्यू पी धन, लेकिन ये तो एक ही हो जा रहा है यार, R P Q, R P Q लिखो इसको, ये उल्टा पुल्टा करके लिख लो, मतलब तीनों आ जाए बस। देखो इसमें पी आ जा रहा है, इसमें क्यू आ जा रहा है, एक और लिख लो जिसमें आर आ जाए, धन पी आर क्यू बराबर 180 अंश। ठीक है, कितना हो जाएगा, 180 अंश, 180 अंश। सभी का मान रख दो, क्यू का मान कितना है, 110 है, नहीं 70 है भाई, त्रिभुज के लिए लोगे बाबू 70 है ये, हाँ ये कितना है, 70 है, ये कितना है, 45 है, और ये पी आर क्यू बराबर 180 अंश। देखो हमें यही निकालना था, कहाँ गया ये पी आर क्यू निकालना था। ब्रैकेट में यहाँ पे लिख दो 180 अंश, ये कैसे हुआ, ऊपर लिखो, नीचे वाले में मत लिखो, ऊपर वाले में लिखो। 180 कैसे हुआ पता है तुमको, लिखो यहाँ पे ब्रैकेट में कारण, त्रिभुज के तीनों, ब्रैकेट में कारण लिखो, त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योगफल 180 अंश होता है। यहाँ पे कारण लिखो, जब ये पी क्यू आर और आर पी क्यू और पी आर क्यू बराबर 180 अंश कर दिए हो ना, तो ब्रैकेट में कारण लिखो, ऐसे काहे कर रहे हो, लिखो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 अंश होता है। ठीक है, कोणों का योग 180 अंश होता है। मैं पूरा नहीं लिख रहा हूं, आप लिख लो, ठीक है ना बच्चा, कोई डाउट नहीं ना। निखिल यादव, महेश भट्टी, धर्मराज विश्वकर्मा, छोटू। चलो अब यहाँ से निकाल लो भाई साहब, पी आर क्यू बराबर 180 माइनस 70 माइनस 45। बच्चा इतना हल करना तुमको आता है, तो पी आर क्यू निकालोगे तो 65 डिग्री आएगा, और ये हो जाएगा हमारा 65 अंश, और हमें सिर्फ यही निकालना था। हाँ यही निकालना था ना, जी बिल्कुल बिल्कुल भाई, धर्मराज विश्वकर्मा का जो एक्सप्लेनेशन है वो बिल्कुल करेक्ट है। अब मैं सामने से थोड़ा साइड हो जा रहा हूँ, तुम लोग इसे जल्दी से छाप लो फटाफट, ठीक है? जल्दी से लिख लो, उसके बाद मैं आगे बढ़ता हूँ। ओके चलो जल्दी से लिख लो, फट से लिख लो, बहुत जल्दी देर मत करो। ओके चलो ठीक है, इसमें कोई डाउट किसी को नहीं ना? चलिए ठीक है। लाइट थोड़ा कम हो गई क्या? हमें लगता है बहुत ज़्यादा बेहतर दिखेगा। अब चलें आगे, चलो ठीक है, ओके गुड। तो बच्चों ये आपकी जो है एक्सरसाइज 6.3 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हो गया। सेकंड नंबर आप लोग होमवर्क करोगे और थर्ड नंबर मैं करवा रहा हूँ, ठीक है ना? हिसाब बराबर है ना? अब तीसरा क्वेश्चन देखो क्या कहता है। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है, क्या कह रहा है? अ, कह रहा है कि आकृति 6.14 में ऐसा क्वेश्चन में लिखा गया है। ये आकृति 6.14 का मतलब है ये जो फिगर यहाँ पे दिया गया, ये इसमें ध्यान से देखो तभी समझ में आएगा, चूंकि थोड़ा सा ये आ, भाई स्टैंडर्ड क्वेश्चन है तो थोड़ा सा दिमाग आपको लगाना पड़ेगा। ये बात आप समझने की कोशिश करो, ठीक है। इस आकृति में क्या करने को कह रहा है? कह रहा है यदि A B parallel D E, मतलब ये रेखा ए बी जो है वो डी ई के क्या है, समांतर है, समांतर है भी दिख रहा है, है ना समांतर। और आगे कह रहा है कि B A C thirty five है, बी ए सी कहाँ है भाई, B A C thirty five है, इतना क्लियर है, B A C thirty five है। सी डी ई फिफ्टी थ्री है, सी डी ई कितना है, फिफ्टी थ्री है। तो पूछ रहा है कि डी सी ई ज्ञात कीजिए, मतलब हमें ये कोण ज्ञात करना है, ये डी सी ई ज्ञात करना है। देखो इसमें आपको कुछ तथ्य लगाने होंगे भाई, कमेंट में सबका देख रहा हूं, समझने की कोशिश करो। नरेंद्र सिंह, पुखराज, अनुपम यादव, दुर्गेश सोनी, किरण मौर्य, रोहित जाट और ब्रिजकांत मिश्रा और PVRstudy के स्पेशल स्टूडेंट भाई रोहित हैं, विश्वकर्मा जी और शाहरुख, सभी का कमेंट आ रहा है। सभी ईमानदारी से समझो, कोई क्लास छोड़ के नहीं जाएगा। शेख अतीक बाद में इंक्वायरी करना, ठीक है। हाँ चलो, देखो इसमें क्या करना है, सिंपल सा है, थोड़ा सा समझ लो भाई। मैंने आपको पढ़ाया था कि अगर दो रेखाएं ऐसे समांतर हैं और उनको कोई एक रेखा ऐसे टच करे, प्रतिच्छेदित करे, तो ये जो कोण बनते हैं बेटा, ये जो कोण बनते हैं ये एकांतर कोण बनते हैं। इसको जानते हो ना, ये एकांतर कोण बनते हैं ना, हाँ एकांतर कोण है ना। बस यही एकांतर कोण का कॉन्सेप्ट यहां लगा दोगे, उत्तर आ जाएगा, उत्तर आ जाएगा, फटाफट उत्तर आ जाएगा एकांतर कोण के कॉन्सेप्ट में। कैसे, देखो इधर ध्यान दो, अगर आपने कॉन्सेप्ट सीखा है तभी कर पाओगे, वरना ये सवाल आपके पल्ले नहीं पड़ने वाला है। कॉन्सेप्ट सीखे हो तभी समझ में आएगा बच्चा। हाँ रामबरन ठीक है, चलो आप क्या लिखोगे, आप लिखो कोण वी ए सी इक्वल कोण सी ई डी, मतलब कुछ समझ में आया? B A C C E D के बराबर है, यानी जो ए कोण है वो ई के बराबर है, यही कह रहा है नहीं? हाँ देखो है बराबर, क्या है ये, ये बराबर है। देखो कैसे बराबर है, ध्यान दो आप लोग, मैंने नाम थोड़ा सा अलग लिखा है क्या, सही लिखा है ना मैंने नाम, ऐसे ही बुक में नाम दिया है ना, इसके नाम ऐसे है ना, एक बार बुक से क्वेश्चन मिला लो, हाँ ऐसे ही दिया है, ठीक है। तो बच्चा देखो ये दोनों कोण बराबर हैं, क्यों बराबर हैं? ब्रैकेट में लिखो अंतः एकांतर कोण, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, अंतः एकांतर कोण, इसलिए ये दोनों क्या हैं, बराबर हैं। तो बच्चा बी ए सी का मान दिया है 35 बाबू, दिया है ना, तो कोण सी ई डी यानी हमें क्या मिल गया, जो कोण ई था ये 35 मिल गया, कितना मिल गया 35। हमें सी का मान निकालना है, देखो यार इसका मान हमें ज्ञात करना है, मेन हमें इसको निकालना है, हाँ? बस हो गया, कितना आसान है, बहुत आसान है, है ना भाई, आ रहा ना समझ में? किरण मौर्य, इंटीरियर एंगल इक्वल होते हैं, बिल्कुल बहुत अच्छे, वेरी गुड कॉन्सेप्ट आपको पता है। ये एंगल ए ई के बराबर होगा, क्यों? क्योंकि अभी जैसे मैंने दिखाया था, एक बार फिर से देख लो, ये ये अगर ये रेखा इसको ऐसे मिलाती है तो ये कोण और ये कोण, ये दोनों कोण क्या है, अंतः एकांतर कोण है, और अंतः एकांतर कोण आपस में बराबर होते हैं, इस कारण से बी ए सी बराबर हो गया सी ई डी के, ठीक है, इतना ठीक है। चलो अगर ये अंतः एकांतर कोण का कॉन्सेप्ट नहीं जानते हो तो फिर नहीं कर पाओगे। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो या लिख लो, इसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। जल्दी करो, मैं सामने से हट गया हूं बस कुछ सेकंड के लिए। आ, जल्दी करो आप लोग, इसको क्लियर करो। इधर लाइट थोड़ा कम पड़ती बोर्ड पे यार, मुझे लगता है, हाँ लाइट थोड़ा कम पड़ती ना बोर्ड पे। चलो हो गया, अब देखो इतना हो गया। आ, नीचे जगह कम है इसलिए मैं मिटा के लिखूंगा। अब हमें ये कोण मिल गया, अब हम इसको मिटा देंगे, ठीक है, ये हमारा काम खत्म हो गया।
अब हम बड़े आराम से इसका उत्तर निकाल लेंगे, चूंकि एक त्रिभुज है बच्चा, त्रिभुज देखो सी डी ई में दो कोण हमें पता है, तो हम तीसरा कोण निकाल लेंगे ना भाई। त्रिभुज देख लो, सी डी ई में हमें दो कोण पता है, तो तीसरा कोण निकाल लेंगे। लिखो, चलो लिखो, त्रिभुज, त्रिभुज सी डी ई में क्या क्या हो जाएगा, कोण सी डी ई कौन कौन, अरे ये वाला कोण सी डी ई धन डी सी ई धन सी ई डी, ठीक है, ओके, या डी ई सी लिख दो, मतलब वही हुआ, ठीक है। अरे भाई चाहे तो इसको सी ई डी बोलो या फिर डी ई सी बोलो, मतलब एक हुआ। चलो अब डी का मान कितना दिया बच्चा, तिरपन दिया है, मतलब सी डी का मान तिरपन है, धन डी सी ई, हमें सी का मान नहीं दिया, इसका मान नहीं दिया, तो हम डी सी ई ऐसे लिख देंगे धन। ध्यान दो, बहुत ही प्यार से समझो तभी समझ में आएगा। सी ई डी मतलब हमें ई का मान पैंतीस दिया है, ये पैंतीस, ये बराबर यहाँ एक सौ अस्सी कर लो, कितना कर लोगे, एक सौ अस्सी। अच्छा रुको मैं कारण लिख देता हूं, तब इसको बाद में मान रख दूंगा। चलो देखो बच्चा, ये तीनों कोण जोड़ के एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, पहले मैं कारण लिख दूं उसके बाद फिर मैं मान रखूंगा, ठीक है। कारण लिखो, ब्रैकेट में लिखो, चूंकि त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग, कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होता है। समझ में आया ना, ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ भाई? किरण मौर्य जी बिल्कुल राइट। साइड ऑफ ट्रायंगल, या फिर ऐसे कह सकते हो, ऐसा कम ठीक है, sum of all interior angle of a triangle is equal to one eighty, ठीक है, ये हो गया। अब हम सभी का वैल्यू रख के और कंप्लीट कर सकते हैं। इसका मान आप तिरपन रख दोगे, धन ये डी सी ई ऐसे लिख लोगे, आ, उतारते जाओ फटाफट, हाँ चलो आगे, ये सी ई डी का मान पैंतीस रख लो बराबर एक सौ अस्सी, ठीक है ना बच्चा। अब क्या करोगे, नीचे दिख रहा है ना, एक लाइन में और आगे हल कर सकता हूँ, तो आप इसको कर लोगे डी सी ई बराबर एक सौ अस्सी माइनस तिरपन माइनस पैंतीस। फाइनल हल कर लो, मैं ऊपर मिटा के थोड़ा ऊपर लिख देता हूँ।
हो गया, क्लियर हो गया। देखो थोड़ा आज इंटरनेट स्लो है, हो सकता है क्वालिटी भी थोड़ा बहुत अच्छी ना हो, इंटरनेट बहुत स्लो चल रहा है बच्चा। देखो इसके बाद मैं ऊपर हल कर रहा हूँ, ध्यान देना, यहाँ के बाद ऊपर। तो कोण डी सी ई बराबर 180 माइनस इसको जोड़ लो, पाँच तीन आठ, पाँच तीन आठ, एटी एट हो जाएगा ना। कितना हो जाएगा बेटा, 88 हो जाएगा ना। जोड़ के देखो, जोड़ के देखो और मुझे बताना। चलो ये 180 माइनस अट्ठासी हो जाएगा बराबर 92, यानी हमें जो सी का मान आया ये 92 आया। हो गया, बस इतना ही करना था। ये फाइनल आंसर है, लिख दो। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड कंप्लीट हो गया। ठीक है ब्रिजकांत आया समझ में? रामबरन कुमार तुम पढ़ोगे नहीं तो कुछ नहीं आएगा। मैं सवाल समझा रहा हूं तो तुम उत्तर मिला रहे हो, तो बच्चा पढ़ाओ तब आएगा ना, उत्तर मिलाने थोड़ी उत्तर आएगा। लिख लो। देखो जो बच्चे अभी तक नहीं लिखे ना वो वीडियो को पीछे करके समझें, जो बच्चे नहीं लिखे वो वीडियो को पीछे करके समझने की कोशिश करें पहले पूरी कहानी क्या है, एक बार फिर से देखें और एक एक पॉइंट का स्क्रीनशॉट ले लें। आप कोशिश ये करो पहले समझने की। और एक बात, कमेंट करो या ना करो, मोबाइल को ऐसे करके देखो। हाँ बताओ, ऐसे किए हो ना सभी? बोलो यस या नो। ऐसे किए हो ना? फ़ोन को ऐसे करके देखो, ऐसे नहीं, ऐसे करोगे थोड़ा छोटा दिखता है अक्षर, मज़ा नहीं आती है। ऐसे करके देखो, कमेंट बंद कर दो, ठीक है? कमेंट मत करो, केवल समझो अच्छे से बस। ऐसे करके देखोगे बहुत प्यार से समझ में आएगा। अगर कुछ पूछना है, नहीं समझ में आ रहा है तो ऐसे कर लो, ऐसे कर लो। अगर नहीं समझ में आ रहा, कोई कमेंट करना है कमेंट कर दो, फिर ऐसे कर लो, बस ऐसे पढ़ोगे बेहतर रहेगा। पूरा स्क्रीन पे दिखेगा, फुल दिखेगा, ठीक है। चलिए, और जिनके पास लैपटॉप है उनके लिए तो बहुत अच्छा है। और हाँ एक बात और सुन लो, अगर क्वालिटी कम आ रही ना, स्क्रीन पे टच करके ऊपर से क्वालिटी चेंज कर लो। अगर ब्लर दिख रहा है, इंटरनेट धीमा होगा तो ब्लर दिखेगा, तो क्वालिटी बदल लोगे तो फुल एचडी दिखेगा, एकदम मस्त दिखेगा, एकदम साफ दिखेगा। देखो मैं सारे क्वेश्चन नहीं करवा रहा हूँ, कुछ क्वेश्चन मैं छोड़ रहा हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। तो मैंने फर्स्ट लगाया है, थर्ड लगाया है, सेकंड आपके लिए होमवर्क छोड़ा है। तो बताओ पहले सेकंड कर लोगे कि नहीं? ट्राई करना, अगर नहीं कर पाओगे तो जो सवाल छोड़ रहे हैं उसको हम लास्ट में बताएंगे अंत में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड होमवर्क रहेगा, थर्ड वाला मैंने कर दिया, फोर वाला होमवर्क रहेगा। अभ्यास 6.3 चल रहा है, कक्षा 9 की एनसीईआरटी गणित, क्वेश्चन नंबर 4 होमवर्क रहेगा, आप लोग घर पे ट्राई करना। नहीं आएगा मैं बताऊंगा, जब ये चैप्टर सब खत्म हो जाएंगे तब मैं जो जो छोड़ा रहूंगा उसको करवा दूंगा। क्वेश्चन 5 लिखो, आकृति 6.43 में क्वेश्चन नंबर 5, 6.3, क्वेश्चन 5 कह रहा है आकृति 6.43 में ध्यान दो, 43 में आ, लिखते चलो फटाफट। Gagan ji good evening, good evening. ठीक है, कर चुके हो, अच्छी बात है। लिखो, यदि पी क्यू लंब है पी एस पर, यदि पी क्यू लंब है पी एस कामा पी क्यू समांतर है एस आर के, किसके बच्चा? एस आर के, और कोण एस क्यू आर बराबर 28 डिग्री, कोण एस क्यू आर बराबर 28 डिग्री। ध्यान दो, जल्दी से लिख लो बेटा। हाँ, और कोण क्यू आर टी बराबर 65, angle Q R T equal 65। Question है ये, है तो एक्स और वाई के मान ज्ञात कीजिए, है तो एक्स और वाई के मान ज्ञात कीजिए। देखो बहुत आसान है, वेरी सिंपल है ये भी, सिर्फ आपको कंसेप्ट समझने हैं। हाँ, जो बच्चे कंसेप्ट नहीं सीखे हैं वो कमेंट करके बताएँगे, लास्ट में उनको हम वीडियो दे देंगे अलग से। हाँ, कंसेप्ट वाला चैप्टर जरूर देखना जो भी पढ़ाया गया, जैसे एकांतर कोण क्या होता है, ये अंतः एकांतर क्या होता है, आ, ये त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 अंश कैसे होता है, ये सारे अगर आपको प्रमेय नहीं आते हैं, आप नहीं सीखे हो, तो फिर आपको ये सवाल हल करना थोड़ा मुश्किल लगेगा बच्चा, ठीक है, कर नहीं पाओगे, फिर समझ नहीं पाओगे ये सब। इसलिए आपको पूरी तैयारी से इसको पढ़ना है, पूरी रणनीति आपकी अच्छी होनी चाहिए। हम्म, समझ रहे हो ना तुम लोग? चलो ठीक है, गुड, वेरी गुड। चलिए अब क्या करेंगे हम लोग, हल करेंगे, लेकिन पहले फिगर तो बनाएँगे ना। जो कॉन्सेप्ट नहीं सीखे हैं अभी लास्ट में नंबर देंगे, संपर्क करेंगे, उनको कॉन्सेप्ट वाला वीडियो मिल जाएगा, आ, लास्ट में नंबर दिखा देंगे, अभी रुके रहो। चलो पहले क्वेश्चन समझने की कोशिश करो, ऐसे बनाओ, ये फिगर है, जो फिगर के बारे में बात हो रही है क्वेश्चन में, वो फिगर बनाओ। चलो बच्चा रेडी रेडी, ये है और ये है, ये सीधा सीधा है फिलहाल, हमारा थोड़ा टेढ़ा हो गया है।
ये ट्वेंटी एट है बच्चा, ये यक्स है बाबू, और ये वाई है भाई साहब, हाँ, और ये बच्चा सिक्सटी फाइव है, ठीक। ये चित्र है जिसके बारे में यहाँ पे बात हो रही थी ऊपर। इनके नामकरण कुछ ऐसे हैं, पी क्यू, और ये यहाँ पे आर है, यहाँ पे एस है। देखो इसमें है क्या एक्चुअली, जो आर एस आर भुजा है इसको टी तक बढ़ाया गया है, मतलब ये वाई कोण बना रहा है सिक्सटी फाइव का, बाहर जाके बना रहा है, एक्सटीरियर एंगल ना, एक्सटीरियर बाह्य कोण। अब देखो समझो इसमें क्या क्या करना है, कैसे करना है, कोशिश करते हैं हम लोग मिलके। चलो आप लोग समझ रहे हो ना बात कि नहीं समझ रहे हो? चलो जल्दी लिखो फटाफट, क्या क्या लिखोगे भाई साहब, लिखो। देखो इसमें आ, अगर आप ध्यान दो, अगर आप ध्यान दो एक चीज, क्या क्या, P Q R, P Q R, फिर से समझो, कोण पी क्यू आर ये बराबर है किसके, क्यू आर टी के। कुछ समझ में आया? नहीं समझ में आया? बोलो आया? एक बार मैं फिर से बता दे रहा हूं, देखो इधर, ये कोण किसकी बात हो रही, पी क्यू आर की। अरे ऐसे और ऐसे वाला, ये कौन है भाई, ये आर है, ये क्यू है, ये पी है, ठीक है। ये कोण किसके बराबर है, अरे क्यू आर टी इसके बराबर है, इसको अलग बना दे रहा हूं, ये लो, ये लो, ये लो, मैंने अलग से इसको आपको दिखा दिया, ठीक है। चलो आप समझो, आया ना समझ में, मैंने अलग इसलिए कर दिया। कोण पी क्यू आर ये बराबर है क्यू आर टी के। क्यों बराबर है? अब आप लोग कहोगे क्यों बराबर है भाई? देखो कोई बता रहा पैरेलल वाली वजह से, ये अंतः आंतरिक कोण है। क्या है ये? अंतः आंतरिक कोण है, बिल्कुल पैरेलल वाली वजह से, बिल्कुल सही कहा आपने, बिल्कुल आपने सही कहा। देखिए ये एस आर जो है, ये दोनों लाइनें समांतर हैं, पी क्यू भी समांतर है, और इसी लाइन पे ये कोण बन रहे हैं। भाई ये रेखा जो है दोनों में कॉमन है कि नहीं? पहले देखो, ध्यान दो, ध्यान दो, ये जो क्यू आर है ये इसके लिए भी यूज हो रही, इसके लिए भी यूज हो रही। देखो ये क्यू आर, भाई ये क्यू आर इसमें भी यूज हो रही, इसमें भी, दोनों में यूज हो रही ना। ये अंतः आंतरिक कोण है इसलिए बराबर है, ठीक है। क्या है? अंतः आंतरिक कोण है। अलग कैसे किया? अलग मैंने तुमको समझाने के लिए कहा भाई, ये यूनिक नॉलेज मैंने आपको समझाने के लिए अलग किया, बाकी इसको अलग नहीं करना है आपको। हाँ, ये मैंने आपको समझाने के लिए किया अलग।
समझ रहे हो ना? ये मैंने समझाने के लिए अलग किया, बाकी अलग नहीं करना तुम लोग को। मैं इसमें बताता ऐसे ऐसे करके तो तुम लोग को समझ में कम आ रहा था, इसलिए मैंने अलग करके दिखाया उसको। चलो ठीक है, गुड नाइट ना। दुर्गेश सोनी जी समझ में आ रहा है ना? देखो यार टाइम इसमें थोड़ा ज़्यादा भले लग जाए, लेकिन समझ में आए इसलिए हम थोड़ा ज़्यादा वक्त इसमें लगा दे रहे हैं, बाकी इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगाना चाहिए, फटाफट कर देना चाहिए, लेकिन अगर समझ ना पाओगे तो मज़ा नहीं आएगी। तो लिखो यहाँ पे हल डाल के लिखो, कोण पी क्यू आर इक्वल कोण क्यू आर टी। ये बराबर क्यों है? कोष्टक में लिखो अंतः आंतरिक कोण, ठीक है, ओके। पर्याप्त रीजन नहीं होगा तो बता देना, मैं बता दूंगा। चलो अब क्या करोगे बच्चा, आप अगर ध्यान दो, एक चीज ध्यान दो, तो जो ये पी क्यू आर बन रहा है ये दोनों कोण को मिला के बन रहा है। बोलो ध्यान दो, बन रहा है कि नहीं दोनों को मिला के? भाई इसमें दो कोण था ना, एक तो 28 था एक एक्स था, तो दो को मिला के बन रहा है ना, बन रहा है ना। तो आप लिख सकते हो पी क्यू आर की जगह पे कोण एक्स प्लस कोण 28, मतलब एक्स और 28 को जोड़ोगे बच्चा ना तो ये कोण क्यू आर टी के बराबर होगा, ठीक है ना। इतना ठीक है, इतने में कोई प्रकार की समस्या नहीं ना किसी को, ठीक ना इतना। चलो अब क्या करोगे, अब यहां से बच्चा आप यक्स का मान निकालोगे। एक बात और भी समझ लो यार, इसका भी तो मान दिया भाई साहब, क्यू आर टी का तो मान दिया है भाई, कोण आर भी तो दिया बच्चा, ये दिया 65 ना, तो आप इसे करोगे कोण यक्स प्लस कोण 28 इक्वल ये कोण 65। ये कोण का चिन्ह लगाना हर जगह अच्छा नहीं, मैं फालतू लगा रहा हूँ, यहाँ पे कोण का चिन्ह मत लगाओ, जब मान रख रहे हो तो क्या मतलब है। चलो अब यहाँ से यक्स का मान कितना आएगा मुझे बता दो आप लोग, एक्स का मान जल्दी बताओ तुरंत। दुर्गेश सोनी, दिवाकर जी बताइए, एक्स का वैल्यू बताओ भाई। चलो रेडी रेडी रेडी। तो बच्चा कोण यक्स बराबर 65 माइनस ट्वेंटी एट करोगे बेटा तो ये 37 आएगा। कितना आएगा? 37 आएगा ना। समझ में आ गया ना? मतलब कितना आसान है, आपको सिर्फ सब्ट्रैक्ट कर लेना बस, ओनली कैलकुलेशन है, बाकी कुछ ज़्यादा इसमें बुझाना नहीं है, ठीक है ना आसान। चलो इतना लिख लो जल्दी से, फिर मैं इसको मिटा के आगे बढ़ूंगा। बहुत जल्दी करो, फास्ट। चलिए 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 रेडी।
आ, मैं इसको मिटा रहा हूँ, अब कुछ सेकंड आपके पास है, जल्दी लिख लो, लिखना है जिसको लिख लो, नहीं तो आप स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो। हो गया, क्योंकि हमारे पास जगह नहीं यहाँ पे कि मैं यहाँ कर दूँ, बस अब आ गया। अब क्या है, आ, चलो मैं लिख ही देता हूँ जो आया है, यहाँ पे इसको भर लो, मतलब ये टोटल कितना आ गया, 37 आ गया। अब पी क्यू एस में देख लो, 180 लगा दो, त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 अंश होता है, बस दो कोण के मान दिए, तीसरा निकाल लो, फटाफट आ जाएगा। चलो अब इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, हाँ वीडियो पीछे करके लिख लो अगर नहीं लिख पाए आप तो। चलो रेडी। देखो भाई आप सभी बच्चे स्क्रीनशॉट ले लिया करो, जब सवाल पूरा हो जाए बाद में नोट किया करो आराम से, पहले यहाँ पे समझ लो, हाँ पहले यहाँ पे समझ लो। चलो ठीक है, ग्रुप में बाद में ज्वाइन होना बच्चा, हाँ? लिखो। अब त्रिभुज पी क्यू एस में, किसमें, पी क्यू एस में भाई ये यक्स का मान आ गया बच्चा, यक्स का मान कितना आ गया बेटा, यहाँ पे देखो ये यक्स था ना, ये सैंतीस आ गया, कितना आ गया, थर्टी सेवन आ गया। हमें क्या निकालना था पहले ये फिर से देखें तो, ओ हमें यक्स और वाई निकालना था। बिल्कुल किरण मौर्य का उत्तर आ गया, बिल्कुल सही किरण मौर्य, वेरी गुड। देखो हमें यक्स का मान आ गया, वाई का निकालना है, और बच्चा ये नब्बे अंश है, भाई कहना ही नहीं नब्बे अंश है, क्यों, क्योंकि लंबवत है रेखाएँ, ये रेखाएँ क्या है, लंबवत है तो नब्बे अंश है, है ना भाई, मतलब ये यक्स है ये वाई आ गया। लिखो, चलो लिखो। अब त्रिभुज पी क्यू एस में क्या लिखोगे, कोण, क्या लिखोगे, कोण एस पी क्यू, भाई ये पी वाला कोण ना, एस पी क्यू चाहे लिखो चाहे क्यू पी एस, जिस पे कोण बन रहा है वो हमेशा बीच में आना चाहिए। तो लिख लेंगे S P Q plus x plus Y equal एक सौ अस्सी अंश। कारण क्या है, कारण लिख लो ब्रैकेट में, कारण लिख लो ब्रैकेट में, चूँकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 अंश होता है। बिल्कुल एस पी क्यू नब्बे अंश है, इसका हमें सैंतीस मिल गया, ये वाई बराबर 180, तो बच्चा यहाँ से y बराबर निकालोगे बेटा तो ये हो जाएगा नब्बे माइनस थर्टी सेवन, वाई बराबर एक सौ अस्सी माइनस इसको जोड़ोगे एक सौ सत्ताईस आएगा, y बराबर घटाओगे बच्चा तो ये तिरपन आएगा, यानी y का जो मान आया वो 53 आया। कितना आया, 53 आया। यही हमें निकालना था, ये आपको नहीं करना जो मैंने किया फिलहाल, आपको नीचे दिखा देना बस। सचिन कुमार समझ में आ गया, हर्ष यादव, अनुपम यादव, ब्रिजकांत, भाई यहाँ पे डंडा मत करो, पढ़ लो यार तुम लोग।
ऊपर नंबर दिया, मैसेज कर दो। देखो तीन दिन लगता है अधिकतम ग्रुप में जोड़ने में, ठीक है। नहीं तो कल दस बजे के बाद फ़ोन करना, जो फ़ोन करेंगे उनको तुरंत जोड़ दिया जाएगा, नहीं तो ग्रुप में जोड़ने में लगभग तीन दिन लगता है, क्योंकि आप लोगों के हज़ारों की संख्या में मैसेज आते हैं, बहुत सारे मैसेज आते हैं, तो हमारे जो साथी लोग हैं वो रिप्लाई आपको करते हैं, लेकिन एक दिन में सबका नहीं हो पाता है, इस वजह से थोड़ा वक्त लगता है। तो बाबू आप लोग इंतज़ार कर लिया करो, नाराज़ मत हुआ करो, ठीक है, इंतज़ार कर लिया करो। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर पाँचवा भी हो गया, क्वेश्चन नंबर पाँचवा हो गया, हाँ ठीक है। तो समझ गए ना आप लोग? हाँ, ऊपर नंबर दिया गया है। आ, आप लोग एक काम करो, सभी पहले ये बताओ टेलीग्राम ऐप रखे हो कि नहीं? व्हाट्सएप ग्रुप छोड़ो, व्हाट्सएप ग्रुप में हम सबको नहीं जोड़ते हैं, टेलीग्राम ग्रुप में आप खुद जुड़ सकते हो। पहले ये बताओ टेलीग्राम ऐप रखे हो कि नहीं? अगर नहीं रखे हो ना, अभी तुरंत गूगल प्ले स्टोर से टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करो। स्पेलिंग में अभी लिख दे रहा हूँ, स्क्रीन पे देख लेना। और ऐप डाउनलोड करके अपना मोबाइल नंबर डाल के अपना अकाउंट बनाओ। जैसे आपका व्हाट्सएप होता है ना, वैसे टेलीग्राम होता है, एकदम वैसे होता है। लेकिन टेलीग्राम में एक खासियत है बच्चा, अगर आप टेलीग्राम का ग्रुप ज्वाइन करोगे ना, तो टेलीग्राम में जो क्लास आप तक पीछे छूट गई है सब मिल जाएगी, क्योंकि सब मैंने पहले से उस पर भेजा है। हाँ, लेकिन अगर व्हाट्सअप ज्वाइन करोगे, देखो टेलीग्राम का स्पेलिंग किरण मौर्य ने लिख दिया, बिल्कुल सही ये, हाँ। अगर आप व्हाट्सअप का ग्रुप ज्वाइन करोगे बच्चा, तो आज के बाद जितना मैसेज भेजेंगे सिर्फ वही देख पाओगे, ठीक है, सिर्फ वही देख पाओगे जो आज के बाद भेजेंगे, मतलब पीछे का नहीं पढ़ पाओगे। इसलिए टेलीग्राम ज्वाइन करो। कैसे करोगे? जब टेलीग्राम अकाउंट बना लेना, इसको डाउनलोड करना, डाउनलोड करने के बाद अपना मोबाइल नंबर इसमें रजिस्टर करना, बिल्कुल फ्री है, जैसे व्हाट्सएप में रजिस्टर करते हो। हाँ, उसके बाद सर्च करना, जब अकाउंट बन जाएगा तो ऊपर क्या सर्च करोगे भाई, PVRstudy. वहाँ पे जैसे यूट्यूब में सर्च करते हो ना, वैसे टेलीग्राम में सर्च का ऑप्शन आता है, सर्च करोगे तो क्या होगा, PVRstudy मिल जाएगा, ज्वाइन कर लेना। उसमें ऐसे ढूंढोगे एक एक, चूंकि सब क्लास भेजी जाती ना, कक्षा नौ की, दस की, डीएलएड की, टेट सीटेट सब भेजा जाता है, तो खोज लोगे तो आपका मिल जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आज के लिए, आपको प्रेम पूर्वक दिल से धन्यवाद। ये क्लास हर दिन शाम को सात बजे से होती है, ठीक है, तो उस पर लिंक भेज दिया जाता है टेलीग्राम में, आपको सब मिल जाएगा। जरूर ज्वाइन करें। व्हाट्सएप ग्रुप छोड़ दो, मत ज्वाइन करो, व्हाट्सएप में मैसेज नहीं भेजा जाता, बहुत देर लगता है मैसेज आने में। टेलीग्राम सभी ज्वाइन करो, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी को। इस क्लास को खूब शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, अत्यधिक व्यू आएंगे, हम और बड़ी क्लास चलाएंगे। आज देखो एक घंटा चलाया, आधा घंटा ना, ऐसे और बड़ी क्लास होगी।